इस वीडियो में हम Class 8 की Exercise 1.1 के क्वेश्चन 10 और 11 को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन 10 है, लिखिए ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। ऐसा आपको रेशनल नंबर बताना है जिसका कोई रेसिप्रोकल नहीं होता, यानी उल्टा व्युत्क्रम। तो ऐसी कौन सी संख्या है जिसका व्युत्क्रम नहीं होता? वो संख्या है जीरो। वो संख्या कौन सी है? जीरो। क्योंकि जीरो का यदि आप उल्टा करेंगे, जैसे आपको सात का व्युत्क्रम लिखना हो तो आप सात के नीचे एक लगा देंगे और इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा? एक बटे सात हो जाएगा। लेकिन यदि आप जीरो के नीचे एक लगा देंगे या जीरो के नीचे दो भी लगा सकते हैं, पांच लगा सकते हैं, कुछ भी लगाओ, क्योंकि जीरो ही होना है, तो इसका यदि आप उल्टा करेंगे तो इसका व्युत्क्रम क्या बनेगा? एक बटे जीरो। और बटे में जीरो होने का मतलब है ये डिफाइन नहीं है, अपरिभाषित है। एक में जीरो का भाग देने पर क्या आता है इसकी कोई परिभाषा नहीं है, कोई परिभाषित नहीं हुआ आज तक गणित में कि एक में जीरो का भाग देने पर क्या आता है। कभी इसको अनंत कहा जाता है, लेकिन अब यह माना जाता है कि इसका अब तक कोई सॉल्व सॉल्यूशन है हम नहीं कर पाए हैं, तो इसलिए इसको अपरिभाषित रूप कहते हैं। तो ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है वो संख्या क्या होगी आपकी? जीरो होगी। जीरो का कोई व्युत्क्रम नहीं होता। दूसरी है परिमेय संख्या जो अपने व्युत्क्रम के समान हो। व्युत्क्रम का मतलब रेसिप्रोकल, उल्टा करने पर संख्या समान आती हो। वो संख्या कौन सी है? एक तो है एक, इसका उल्टा करोगे तो भी आप एक ही आएगा, एक के बट्टे एक करोगे तो ये एक बटा एक ही आएगा। दूसरी संख्या है माइनस एक, माइनस एक के बट्टे में जैसे एक लिख दूं मैं तो इसका उल्टा क्या आएगा? एक बट्टे माइनस एक, जो फिर वापस क्या बन जाएगा? माइनस एक बन जाएगा। तो दो संख्याएं हैं, एक और माइनस एक, इन दोनों को पलटने पर यानी इनका व्युत्क्रम निकालने पर क्या आता है? सेम आता है। एक का व्युत्क्रम एक होता है और माइनस एक का व्युत्क्रम माइनस एक होता है। तो आप कह सकते हैं कि एक और माइनस एक दो ऐसी संख्याएं हैं जिनके व्युत्क्रम समान है। उसके बाद में अगला है परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है। ऐसा रेशनल नंबर आपको बताना है जो अपने ऋणात्मक के समान है, यानी जिसको माइनस कर दे। ऋणात्मक क्या होता है? जैसे एक संख्या सात है, इसका ऋणात्मक क्या होगा? माइनस सात। एक संख्या माइनस नौ है, इसका ऋणात्मक क्या होगा? नौ। Negative of a rational number. ये मैंने आपको जो वीडियो बनाया था गुणधर्म का, प्रॉपर्टीज का, उसमें बताया था कि किसी संख्या का ऋणात्मक, नेगेटिव ऑफ ए नंबर क्या होता है, उस संख्या के आप चिन्ह बदल दीजिए। यदि प्लस की संख्या है जैसे सेवन है तो इसका नेगेटिव इंटीजर या ऋणात्मक क्या होगा, इसका माइनस सेवन होगा। और आप ये देखो सात माइनस नौ, ये परिमेय संख्याएं भी है, प्राकृत संख्याएं भी है, पूर्णांक भी है, पूर्ण संख्याएं भी है, लेकिन इस चैप्टर का नाम है वो परिमेय संख्या है, इसलिए इनको हम परिमेय संख्या बोल रहे हैं। माइनस नौ है तो उसका ऋणात्मक संख्या क्या होगा? नौ होगा। लेकिन अब क्वेश्चन पर आते हैं। ये तो है ऋणात्मक किसे कहते हैं, किसी संख्या का ऋणात्मक मतलब आप उसका चिन्ह बदल दीजिए, साइन बदल दीजिए। सेवन है तो माइनस सेवन।
परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है, ऐसी कौन सी संख्या है जिसमें आप प्लस की है और माइनस कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, माइनस की है तो प्लस का, तो इसके लिए आपको याद रखना होगा संख्या कौन सी, जीरो। जीरो न तो धनात्मक है न ही ऋणात्मक, यह न तो नेगेटिव है न ही पॉजिटिव है। प्लस जीरो और माइनस जीरो कुछ नहीं होता, प्लस, प्लस लगाने से और माइनस लगाने से जीरो में कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी संख्या में जैसे एक संख्या है सात, इसमें आप जीरो जोड़ दें या जीरो घटा दें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जीरो न धनात्मक होती है न ही ऋणात्मक होती है। जैसे हम पूर्णांक लिखते हैं जीरो एक दो तीन इस प्रकार से, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन इस प्रकार से, ये ऋणात्मक पूर्णांक है, नेगेटिव इंटीजर्स। ये धनात्मक पूर्णांक है, पॉजिटिव इंटीजर्स। और ये जो जीरो है ये नीदर नेगेटिव नॉर पॉजिटिव, ये न तो धनात्मक है न ही ऋणात्मक है। तो वह परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान हो वो कौन सी होती है, जीरो होती है। अब आते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन पे, रिक्त संख्याओं की पूर्ति कीजिए। पहला है शून्य का व्युत्क्रम है, शून्य का व्युत्क्रम जीरो का उल्टा। अभी जैसे एक क्वेश्चन में इसी में बताया था मैंने, जीरो के नीचे आप यदि एक लगा देंगे, जीरो बटा एक, इसका उल्टा करेंगे एक बटा जीरो जो कि परिभाषित नहीं है, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ, शून्य का व्युत्क्रम नहीं है, यानी शून्य का व्युत्क्रम नहीं होता है, या आप कैसे हैं, शून्य का व्युत्क्रम अपरिभाषित होता है। दूसरा है संख्याएं फिर खालिस्तान तथा संख्याएं खालिस्तान स्वयं के व्युत्क्रम है, यानी ऐसी कौन सी संख्याएं हैं जो खुद के ही उल्टी है, व्युत्क्रम है, रेसिप्रोकल। अभी जैसे इसका मैंने आपको बताया था दूसरा क्वेश्चन, दसवें का दूसरा, कि वो परिमेय संख्या है जो अपने व्युत्क्रम के समान है, वो कौन सी होती है, एक और माइनस एक, जिसमें आप क्या लिख देंगे एक और माइनस एक। माइनस पांच का व्युत्क्रम रेसिप्रोकल ऑफ माइनस फाइव, तो माइनस फाइव का उल्टा कैसे करेंगे आप, माइनस फाइव बट्टे वन करेंगे, इसका उल्टा क्या क्या होगा, एक बट्टे माइनस पांच, या माइनस का चिन्ह आप ऊपर लिखेंगे तो माइनस एक बट्टे पांच। तो किसी संख्या का उल्टा करने के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ हर को अंश में लिख दीजिए, अंश को हर में लिख दीजिए, चिन्ह नहीं बदलना है, रेसिप्रोकल में चिन्ह नहीं बदलता है। फोर्थ है इसमें एक बट्टे एक्स, ब्रैकेट में इसका लिखा है x is not equal to zero. ये क्यों लिखा है कि x जीरो के बराबर नहीं है, क्योंकि एक के बट्टे में यदि जीरो आ जाएगा तो मैंने आपको बताया ये अपरिभाषित है, नॉन डिफाइंड। तो यदि ये डिफाइंड नहीं है तो फिर इसका हम आगे कुछ क्या सॉल्यूशन करेंगे, इसकी कोई परिभाषा ही नहीं है, अपरिभाषित है। तो इसलिए कहा गया कि x का मान कुछ भी हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, जीरो नहीं हो सकता, इसलिए बराबर जीरो के बराबर नहीं है। का व्युत्क्रम है तो एक बटे एक्स का उल्टा, व्युत्क्रम का मतलब उल्टा शब्द क्यों ले रहा हूं मैं, आप आसानी से समझ जाए इसलिए। एक बटे एक्स का उल्टा क्या होगा, एक्स बटा एक, एक्स बटा एक, और एक का भाग देने पर कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप सीधा इसको लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, एक्स। तो एक बटे एक्स का व्युत्क्रम क्या होगा, एक्स होगा। मैं थोड़ा सा इनको मिटा देता हूं।
अगला है, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा परिमेय होता है। दो परिमेय संख्याएं, ये आपको मैंने बताई थी संवृत गुणधर्म, जो क्लोजर प्रॉपर्टी है। आप सारी प्रॉपर्टी की वीडियो के या तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, वहां जाकर आप सारी प्रॉपर्टीज को पढ़ सकते हैं आसानी से, तब ये बिल्कुल आसान हो जाता है। तो दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा परिमेय, तो ये मैंने आपको बताया था संवृत गुणधर्म क्लोजर प्रॉपर्टी में कि ये दो परिमेय संख्याएं हैं ए और बी, तो जोड़ के लिए, गुणा के लिए, घटाव के लिए और भाग के लिए क्या क्या होता है, मैंने आपको बताया था। दो परिमेय संख्याएं ए और बी हैं तो ए प्लस बी भी परिमेय होगा, ए माइनस बी भी परिमेय होगा, ए गुणा बी भी परिमेय होगा, लेकिन ए भाग बी हमेशा परिमेय हो यह जरूरी नहीं है। इसका पूरा एक वीडियो है अलग से। तो गुणनफल हमेशा परिमेय होगा, घटाने पर भी परिमेय आएंगी, जोड़ने पर भी परिमेय आएंगी। तो यहां आप क्या लिखोगे, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा परिमेय संख्या होता है। किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम, किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम है तो धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम क्या होता है, धनात्मक ही होता है। कोई पॉजिटिव इंटीजर आपके पास जैसे सात बटे तीन है तो इसका उल्टा क्या होगा, तीन बटे सात होगा। तो कोई भी पॉजिटिव संख्या है तो उसका व्युत्क्रम भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, धनात्मक होगा। यदि यह संख्या आपके पास तेरह बटे दो है तो इसका उल्टा क्या होगा, दो बटे तेरह। ये प्लस की है तो ये भी किसकी आएगी, प्लस की आएगी, चिन्ह नहीं बदलता, सिर्फ इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के स्थान बदलते हैं, अंश और हर के स्थान बदलते हैं। तो इस प्रकार से ये चैप्टर के लास्ट दो क्वेश्चन थे।